हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार संकल्प स्टडी पॉइंट में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने कल फॉरेस्ट गार्ड एग्ज़ाम दिया होगा, फॉरेस्ट गार्ड एग्ज़ाम देने के बाद अधिकतर जो बच्चे हैं, कईयों के माइंड चेंज हो गया होगा कि अब नहीं करना है, या फिर कईयों का ये माइंड सेट हो गया होगा कि अब अच्छे तरीके से करना है। तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करना चाहूँगा, क्योंकि मैं भी एक अभ्यर्थी ही हूँ, तो आप लोग जहाँ तक है लाइफ में रोकने को खुद को मत सोचिएगा, क्योंकि इसके बाद भी अभी और एग्ज़ाम आने हैं। क्योंकि आज ही आप लोगों ने देखा होगा सचिवालय गार्ड जो परीक्षा हमारी हुई थी वो रद्द कर दी गई है। बीडीओ बीपीडीओ जो हमारी परीक्षा थी उसको भी रद्द कर दी गई है स्नातक स्तरीय। तो अभी एग्ज़ाम आते रहेंगे, जो बीच का गैप मिला है आप लोगों को, ये गैप जो कमी रह गई है तैयारी में उसको सुधारने के लिए बहुत अच्छा मौका है वही। और जो लोग कुछ नंबरों से रुक रहे हैं तो आप लोग निरंतर बने रहिए। जब आप लोगों ने इतना कर दिया है तो एक आध एग्ज़ाम और क्यों ना सही, कहीं ना कहीं लिखा होगा आपके लिए, वो पोस्ट की आपकी है। तो आप लोग अभी मूव ऑन ना करें, अभी अपनी पढ़ाई को निरंतर रखें, जारी रखें, ताकि आपके आने वाले भविष्य में कोई दूसरा एग्ज़ाम आपका निकल जाए, उसमें आप सेलेक्ट हो जाओ। तो ठीक है, आज का जो हमारा सेशन है वो उत्तराखंड में अनुसूचित जाति एवं जनजाति को लेकर आए हैं। अब इसमें जो अनुसूचित जाति है उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो हमारी सेकंड वीडियो आएगी उसमें हमारे जो उत्तराखंड में विभिन्न हमारी जो जनजातियां हैं उसके बारे में जिक्र करेंगे। तो ठीक है, सबसे पहले देखते हैं जनगणना 2011 के अनुसार अनुसूचित जाति व जनजाति संबंधी आंकड़ों के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। राज्य में अनुसूचित जाति व जनजाति की जो कुल जनसंख्या है हमारी वो इक्कीस लाख चौरासी हज़ार चार सौ उन्नीस है। अच्छा, जो कुल राज्य की जनसंख्या की कितने प्रतिशत है कहता है। अच्छा, जो हमारी इक्कीस लाख चौरासी हज़ार चार सौ उन्नीस जो जनसंख्या है, अगर संपूर्ण उत्तराखंड की दृष्टि से देखें तो हमारा कितना प्रतिशत है, इक्कीस दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। ठीक हो गया। फिर देखते हैं राज्य में एससी जनसंख्या कितनी है। अब ये एससी और एससी दोनों को ही इंक्लूड करके बताई गई है कि इक्कीस दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। यदि अगर हमें कहेगा कि जो एससी की जनसंख्या है वो राज्य में कितनी है, तो ये हमारी अठारह लाख बयानबे हज़ार पाँच सौ सोलह है। अगर प्रतिशत के आधार पर देखें तो अठारह दशमलव आठ प्रतिशत एससी निवास उत्तराखंड में करती है। फिर देखते हैं राज्य में एसटी जनसंख्या, तो ये हमारी कितनी है, ये हमारी है दो लाख इक्यानबे हज़ार नौ सौ तीस हमारी क्या है ये ये हमारी एसटी की जनसंख्या है और ये दो दशमलव नौ प्रतिशत की आबादी उत्तराखंड में वर्तमान स्थिति में इसकी बनी हुई है जनगणना 2011 के अनुसार। ठीक हो गया। अच्छा, फिर देखते हैं राज्य में अनुसूचित जाति का लिंगानुपात कितना है। तो राज्य में जो अनुसूचित जाति है उसका जो लिंगानुपात है वो 936 है। अगर इसी में मैं कहूँ कि जो एसटी है, अनुसूचित जनजाति है, अनुसूचित जनजाति का जो लिंगानुपात है वो नौ सौ तिरसठ है। अच्छा, अब इसको कैसे याद करेंगे, यदि 80 का बोलेगा तो आप नौ करेंगे और यदि एसटी का बोलेगा तो आप क्या कर देंगे, नौ सौ तिरसठ कर देंगे। अच्छा, हम जब छत्तीस का उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका तिरसठ हो जाएगा। अच्छा, जो एससी के हमारा लिंगानुपात है उसी का उल्टा हमारा क्या है, एसटी का लिंगानुपात है। ऐसे आप लोग इसको याद कर सकते हैं। बाकी फिर देखिए, राज्य में अनुसूचित जातियों को कितने उपवर्गों में बांटा गया। अच्छा ठीक है, ये कितने उपजातियों में विभक्त है करके क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हमारी जो ये अनुसूचित जाति है ये पैंसठ उपवर्गों में क्या है, विभाजित है। ठीक हो गया। अच्छा, ये पैंसठ जो हमारे उपवर्ग हैं इसमें कौन-कौन सी आती हैं, तो जैसे देखिए आगरिया हो गया, बादी हो गया, बहेलिया हो गया, बुंतू हो गया, भुइया हो गया, जैसे धागड़ हो गया, गौण हो गया, करवल, कोरी, जो इस तरीके की जो हमारी क्या है उपजातियाँ हैं वो एससी के अंदर हमारी इंक्लूड है। ठीक हो गया। फिर देखते हैं राज्य में सर्वाधिक एससी जनसंख्या वाला जिला कौन सा है। तो राज्य में जो सर्वाधिक एससी जनसंख्या वाला जिला है हमारा वो हरिद्वार है। अच्छा, हरिद्वार में कितने प्रतिशत एससी जनसंख्या निवास करती है, तो ये इक्कीस दशमलव सात छः प्रतिशत क्या करती है, हरिद्वार में निवास करती है। फिर देखते हैं राज्य में सबसे कम एससी वाला जनसंख्या वाला जिला। अच्छा ठीक है, एससी की जनसंख्या वाला सबसे, जिसमें सबसे कम जो हमारी क्या है एससी की जनसंख्या है, अगर उस जिले की बात करें वो चंपावत जिला है। ठीक हो गया। अच्छा, चंपावत जिले में कितने प्रतिशत एससी निवास करती है, तो हमारा ये अठारह दशमलव दो पाँच प्रतिशत क्या करती है, निवास करती है। फिर देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाले जिले अवरोही क्रम में। अच्छा, अब अवरोही क्रम क्या होता है? अवरोही क्रम कहने का मतलब है कि उसका घटता हुआ क्रम। ठीक हो गया। अच्छा, सबसे ज़्यादा किसमें बताया था मैंने, हरिद्वार में बताया था। अच्छा, हरिद्वार का परसेंटेज मैंने इक्कीस दशमलव सात छः प्रतिशत बताया था। उसके बाद देखिए फिर आता है हमारा उधम सिंह नगर, फिर देहरादून आता है, फिर नैनीताल आता है, उसके बाद फिर अल्मोड़ा आता है। फिर देखते हैं, अच्छा उधम सिंह नगर देख लिया हमने, देहरादून देखा, नैनीताल अल्मोड़ा हमने देख लिया था। अब देखते हैं न्यूनतम एससी जनसंख्या वाले जिले बढ़ते क्रम में, यानी कि आरोही क्रम की बात कहेंगे। आरोही क्रम कहने का मतलब है कि बढ़ता हुआ क्रम। ठीक है, तो देखिए सबसे कम हमारे किसमें थे, चंपावत में थे, अब बढ़ रहा है। चंपावत के बाद फिर किसमें होंगे हमारे, रुद्रप्रयाग में है, फिर उसके बाद बागेश्वर में है, फिर चमोली में है, फिर जाके उसके बाद उत्तरकाशी में है। फिर देखते हैं सर्वाधिक एससी जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला। अच्छा, जब एससी जनसंख्या प्रतिशत की बात करेगा तो प्रतिशत के आधार पर हमारा बागेश्वर प्रथम स्थान पर है। उसके बाद न्यूनतम एससी जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला जब कहेगा तो यह हमारा देहरादून हो गया। फिर देखिए प्रतिशत के आधार पर एससी जनसंख्या वाले जिले आरोही क्रम, अच्छा बढ़ता हुआ क्रम कहता है। ठीक हो गया। अच्छा, आरोही क्रम का मतलब क्या है, इसमें बढ़ता हुआ क्रम है। अच्छा, सबसे ज़्यादा हमारे किसमें थे, अच्छा ये घटता क्रम होगा, ये अवरोही क्रम में होगा। ठीक है, सबसे ज़्यादा हमारे किसमें थे, ये हमारे बागेश्वर में थे। अच्छा, बागेश्वर के बाद फिर हमारे पिथौरागढ़ में है, पिथौरागढ़ के बाद उत्तरकाशी, और उत्तरकाशी के बाद हमारे कहाँ पर होगी, अल्मोड़ा में होगी। ठीक है। अच्छा, प्रतिशत के आधार पर अब हमारा कौन सा आ जाएगा ये, अब हमारा ये आरोही क्रम आ जाएगा। ठीक हो गया। वो ऊपर जो हमारा अवरोही था, नीचे आरोही था, वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। ठीक है, उसको देखते हैं। अच्छा देखिए प्रतिशत के आधार पर, अच्छा अवरोही क्रम देखेंगे तो देखिए सबसे कम किसमें थे हमारे, देहरादून में है। ठीक हो गया। <clears throat> देहरादून के बाद हमारे किसमें, उधम सिंह नगर में है, उधम सिंह नगर के बाद टिहरी, टिहरी के बाद हमारा किसमें है, पौड़ी में।
ठीक हो गया। अच्छा ठीक है, और जो हमारा क्या था, बागेश्वर था, बागेश्वर के बाद फिर किसमें था हमारा, पिथौरागढ़ में था, पिथौरागढ़ के बाद उत्तरकाशी, उत्तरकाशी के बाद अल्मोड़ा में हमने डिस्कस करा था। फिर उसके बाद देखिए, फिर हमारा जो कौन सा था इसमें, जो प्रतिशत के आधार पर सबसे, अब ये हमारा आरोही क्रम हो जाएगा। ठीक हो गया, ये आरोही क्रम हो जाएगा। मैंने कहा था देहरादून, उधम सिंह नगर, टिहरी और पौड़ी, इसमें क्या है हमारी एससी की जो जनसंख्या है वो प्रतिशत के आधार पर अधिक है। ठीक हो गया। अच्छा फिर देखते हैं जनगणना 2011 के अनुसार अनुसूचित जाति साक्षरता दर। अच्छा ठीक है, अगर कहा कि अनुसूचित जाति का जो साक्षरता दर है जनगणना 2011 के अनुसार वो कितनी है हमारी, चौहत्तर दशमलव चार प्रतिशत है। अच्छा इसमें जो हमारी पुरुषों की जो साक्षरता दर है जनगणना 2011 के अनुसार वो कितनी है, तो हमारी कितनी है, 84.3% है। कितना है, चौरासी दशमलव तीन प्रतिशत है। उसके बाद देखिए फिर कहता है जनगणना 2011 के अनुसार एससी महिला साक्षरता दर कितना है, तो ये चौंसठ दशमलव एक प्रतिशत है। फिर देखते हैं सर्वाधिक एससी पुरुष साक्षरता दर वाला जिला। अच्छा सर्वाधिक पुरुष जो साक्षरता दर वाला जिला है एससी में, तो वो कौन सा है हमारा, वो नैनीताल है। अच्छा नैनीताल की जो साक्षरता दर है वो एससी में कितनी है अगर पूछा जाएगा तो ये हमारा कितना है, 89.2 है। कितना है, 89.2 है। अच्छा दूसरी चीज़ ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन बन सकता है। अब देखिए सर्वाधिक एससी महिला साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है, तो ये भी हमारा कौन सा है, ये भी हमारा नैनीताल है। अच्छा कितना प्रतिशत साक्षर साक्षर है महिला यहाँ पर, उसको देखते हैं। तो महिलाएँ हमारी यहाँ पर कितनी हैं, बहत्तर दशमलव पाँच प्रतिशत साक्षर, कहाँ पर, नैनीताल में। ठीक है। अच्छा इसके बाद फिर देखते हैं, फिर देखिए राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है। अच्छा मैंने इससे पहले जब आप लोगों को पहले राजनीतिक और प्रशासनिक ढांचा करवाया था तो उस टाइम पे मैंने राज्यसभा और लोकसभा की सीटों के बारे में जिक्र करा हुआ था। अच्छा एक बार फिर से उसके बारे में जिक्र कर देते हैं। अच्छा राज्य में ये लोग नहीं है, ये लोक है, ये लोकसभा है, मिस्टेक हो गई है उसमें। ठीक है, लोकसभा सीटों की जो संख्या है वो कितनी है हमारी, वो पाँच सीटें हैं। ठीक हो गया। अच्छा पाँच में से एक सीट हमारी आरक्षित सीट है। अच्छा वो आरक्षित सीट कौन सी है, अल्मोड़ा है। अच्छा अल्मोड़ा के जो हमारे अल्मोड़ा सीट से जो हमारे अभी सांसद हैं वो कौन है, वो हमारे अजय टमटा जी हैं। कौन है अभी, अजय टमटा जी हमारे सांसद हैं अल्मोड़ा से। अच्छा फिर बात करते हैं हमारी जो पाँच सीटें थी, पाँच में से एक हमारी अल्मोड़ा आरक्षित हो गई। अच्छा राज्यसभा में एससी हेतु सुरक्षित सीट, अच्छा देखिए रा, सॉरी राज्य का जो विधानसभा है, ठीक है, राज्य विधानसभा में एससी हेतु जो सुरक्षित सीटें हैं वो कितनी हैं। ठीक हो गया। अच्छा जो राज्य की विधानसभा है उस विधानसभा में एससी के लिए तेरह सीटें हैं। अच्छा प्लस दो मैंने बताया था ये एसटी के लिए है। अच्छा ये दो कौन कौन सी हैं, मैंने एक बताया था आपको चकराता, एक मैंने चकराता बताया था, दूसरा मैंने आपको बताया था नानक मत्ता। अच्छा ये नानक मत्ता कहाँ पड़ता है, नानक मत्ता हमारा उधम सिंह नगर में पड़ता है और जो चकराता है हमारा ये देहरादून में पड़ता है। फिर देखते हैं, अब देखिए जो हमारी ये तेरह सीट हैं एससी के लिए जो आरक्षित है विधानसभा में, तो ठीक है ये कौन-कौन सी सीटें हैं उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं, ताकि अगर कभी पूछा जाए एग्जाम में कि कौन सा सीट एससी के लिए आरक्षित है तो उसको बताने में हमें तकलीफ ना हो।
ठीक है, देखते हैं। अब देखिए, राज्य विधानसभा में एससी हेतु सीट निम्नवत तरीके से हैं। हमने जितनी भी सीटें एससी के लिए आरक्षित हैं उनके बारे में भी इसमें डिस्कस करा है। अच्छा देखिए, ज्वालापुर हो गया, ज्वालापुर के बाद भगवानपुर है, भगवानपुर के बाद झबरेड़ा है। अच्छा, ये तीनों जो सीटें हैं हमारी ये हरिद्वार में है। कहाँ पर है? हरिद्वार में है। अच्छा, ये हरिद्वार हो गया। उसके बाद देखते हैं राजपुर देहरादून, दूसरा कौन सा है हमारा? राजपुर देहरादून में हो गया। अच्छा, देहरादून का जो राजपुर है वो एससी के लिए आरक्षित क्षेत्र है। उसके बाद देखेंगे बाजपुर, बाजपुर जो उधम सिंह नगर का है, उधम सिंह नगर का जो बाजपुर है ये भी एससी के लिए आरक्षित क्षेत्र है। अच्छा, पौड़ी गढ़वाल का जो पौड़ी हमारा विधानसभा क्षेत्र है ये एससी के लिए आरक्षित है। ठीक हो गया। फिर टिहरी का देखते हैं, टिहरी का जो हमारा धनसाली है, ये धनसाली क्या है? एससी के लिए आरक्षित सीट है। और उत्तरकाशी का जो हमारा पुरोला है, ठीक हो गया। अच्छा, कमल नदी का वरदान पुरोला घाटी को कहा जाता है। यही जो पुरोला है हमारा, ये पुरोला क्या है हमारा? उत्तरकाशी का विधानसभा क्षेत्र है जो एससी के लिए आरक्षित है। फिर देखते हैं चमोली का जो थराली है, थराली जो विधानसभा है वो भी एससी के लिए आरक्षित है। अच्छा, नैनीताल, नैनीताल का जो नैनीताल विधानसभा क्षेत्र है ये भी एससी के लिए आरक्षित है। अल्मोड़ा का हमारा सोमेश्वर, ठीक हो गया। अच्छा, अल्मोड़ा का जो सोमेश्वर है हमारा, ये सोमेश्वर भी हमारा क्या है? ये एससी आरक्षित क्षेत्र हो गया। ठीक है, अल्मोड़ा का कौन सा हो गया हमारा? सोमेश्वर हो गया। अच्छा, बागेश्वर का कौन सा क्षेत्र एससी के लिए आरक्षित है? तो बागेश्वर का भी हमारा जो बागेश्वरी है वो हमारा क्या है? एससी के लिए आरक्षित क्षेत्र है। अच्छा, पिथौरागढ़ का कौन सा क्षेत्र है? पिथौरागढ़ का जो हमारा गंगोलीहाट विधानसभा क्षेत्र है ये हमारा एससी जो एससी के लिए क्या है? आरक्षित क्षेत्र है। अच्छा ठीक है, दो एसटी की बात करी थी मैंने, कहा था चक्राता देहरादून में है, नानक मत्ता उधम सिंह नगर में है। ये लगभग अधिकतर क्वेश्चनों में पूछे जाते हैं, अधिकतर पेपरों में ये क्वेश्चन बनते हैं कि निम्न में से कौन सा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित क्षेत्र है करके। तो दो ही हमारे, एक चक्राता है, दूसरा नानक मत्ता है। अच्छा, एक चीज़ और देखिए, अब कहता है कि राजकीय सेवाओं, शिक्षण संस्थाओं, सार्वजनिक उद्यम, निगमों आदि में अनुसूचित जाति हेतु आरक्षण कितना है। ठीक हो गया, तो अनुसूचित जाति के लिए जो आरक्षण है वो कितना है हमारा? उन्नीस प्रतिशत का आरक्षण है। अच्छा, एक चीज़ और देखिएगा, अच्छा कहेगा एस सी, एस टी और O B C, S C, S T और ओ बी सी के लिए आरक्षण कितना है? तो आप लोगों ने देखा होगा उन्नीस, चार और चौदह। ठीक हो गया, उन्नीस, चार और चौदह हो गया। अच्छा, एस सी के लिए कितना है? एस सी के लिए उन्नीस है। अच्छा, एस टी के लिए कितना है? तो ये चार परसेंट है। और ओ बी सी के लिए कितना है हमारा? चौदह परसेंट है। इसको भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसका जो सेकंड पार्ट है वो जनजातियों से लेकर हम फिर से आपके सामने आएंगे और उन जनजातियों से जौनसारी, थारू, राजी, बोक्सा, भोटिया, इन जनजातियों से भी आपको रूबरू कराएंगे। धन्यवाद।